PCS current news programme में आपका स्वागत है। आज का हमारा चर्चा का विषय है राष्ट्रीय makhana अनुसंधान केंद्र। हाल ही में बिहार सरकार ने केंद्र सरकार से makhana के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी msp की मांग की है। बता दें कि देश का लगभग पिचासी प्रतिशत makhana उत्पादन बिहार राज्य में होता है। गौरतलब है कि राष्ट्रीय makhana अनुसंधान केंद्र भी बिहार के दरभंगा में ही है। अब बात कर लेते हैं makhana के बारे में। makhana एक जलीय फसल है जिसे लावा, fox nuts, Euryale ferox, lotus seeds, gorgon nuts भी कहते हैं। यह पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थ है। आइए बात कर लेते हैं msp के बारे में। msp वह न्यूनतम गारंटीकृत राशि है जो किसानों को तब दी जाती है जब सरकार उनकी फसल खरीदती है। msp का उद्देश्य उत्पादकों को उनकी फसल के लिए लाभकारी मूल्य सुनिश्चित करना और फसल विविधीकरण को प्रोत्साहित करना है। msp के लिए सिफारिश कृषि लागत और मूल्य आयोग करता है। वर्तमान में 22 फसलें msp के अंतर्गत शामिल हैं। makhana के लिए राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र यानी एनआरसी के बारे में। makhana फसल के संरक्षण, अनुसंधान और विकास के लिए नौवीं पंचवर्षीय योजना यानी उन्नीस सौ सत्तानवे से 2002 के दौरान आईसीएआर राष्ट्रीय makhana अनुसंधान केंद्र दरभंगा बिहार को कृषि अनुसंधान एवं शिक्षा विभाग भारत सरकार द्वारा मंजूरी दी गई थी। हालांकि दसवीं योजना अवधि के दौरान राष्ट्रीय makhana अनुसंधान केंद्र को बिना अधिदेश बदले विलय कर पूर्वी क्षेत्र के लिए आईसीएआर अनुसंधान परिसर patna के प्रशासनिक नियंत्रण में लाया गया था। गौरतलब है कि मई 2023 में केंद्र सरकार ने makhana अनुसंधान केंद्र दरभंगा का दर्जा बहाल कर राष्ट्रीय makhana अनुसंधान केंद्र दरभंगा कर दिया तथा इसके अधिदेश में मछली सहित अन्य जलीय फसलों को भी शामिल कर दिया गया है। आइए नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। makhana के लिए राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? रोहतास, दरभंगा, patna या फिर गोरखपुर? इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर भेजिएगा। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।